Hello everyone, good morning and welcome to ambitiousbaba.com. We are back with our daily current affairs. तो चलिए जानते हैं 19 और 20 जुलाई के current affairs क्या हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, आज की क्लास का पीडीएफ का लिंक और हमारे current affairs ऐप का लिंक सभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। ऑल्सो अगर आपने हमारी वीकली रिविजन एमसीक्यू क्लास मिस की है तो ऊपर आई बटन में आप उसे चेक कर सकते हैं। 12 जुलाई से 18 जुलाई के बीच में जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, हमने उसका दोबारा रिवीजन कराया है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। पहला सवाल, किस वर्ष तक अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने ये तय किया है कि वो सभी घरों में टैप वाटर कनेक्शंस प्रोवाइड कराएंगे अंडर दी जल जीवन मिशन? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C 2023। तो चलिए पहले जान लेते हैं जल जीवन मिशन के बारे में। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर का विजन है जल जीवन मिशन, जिसके तहत 2024 तक हमारी केंद्रीय सरकार चाहती है कि सभी घरों में 100% टैप वाटर कनेक्शन प्रोवाइड कराया जाए, सभी मेनली ग्रामीण इलाकों में जहां पानी की सबसे ज़्यादा दिक्कत है। इसके तहत टाइम टू टाइम हमारी केंद्रीय सरकार फंड्स एलोकेट करती है अलग-अलग स्टेट्स को, जिसके तहत वो ये टारगेट अचीव कर सके। अलग-अलग स्टेट्स ने अपना एक्शन प्लान केंद्र के सर-, अ, केंद्र सरकार के सामने रखा है, जिसमें वो ये बताते हैं कि किस वर्ष तक वो ये टारगेट अचीव कर पाएंगे। तो अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने ये तय किया है कि 2023 तक वो ये टारगेट अचीव कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे एक्सप्लेनेशंस की तरफ। चलिए एक्सप्लेनेशंस जान लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश की गवर्नमेंट ने ये तय किया है कि 100% टैप वाटर कनेक्शंस वो सभी घरों को प्रोवाइड कराएंगे in the state of Arunachal Pradesh by the year 2023। इसके तहत लोगों को टैप वाटर कनेक्शन मिलेगा और इसके साथ स्वच्छ और साफ पानी भी उन्हें पीने को मिलेगा। तो चलिए अरुणाचल प्रदेश के बारे में कुछ जान लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश का कैपिटल है ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर का नाम है पेमा खांडू और इनके गवर्नर का नाम है बी डी मिश्रा। आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश हाल ही में न्यूज़ में क्यों था। अरुणाचल प्रदेश की एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री मूवी के कारण वो न्यूज़ में था। उस मूवी का नाम है ची लूपो। उसे दादा साहेब फिल्म, अ, दादा साहेब फाल्के फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड से नवाजा गया है और ये मूवी है on the custom of honey hunting.
चलिए बढ़ते हैं आगे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा सवाल, जून 2020 तक इनमें से कितने स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने one nation one ration card scheme को अडॉप्ट किया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is C twenty. बीस स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने one nation one ration card scheme को अडॉप्ट किया है। आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे कि पहले ये स्कीम एग्जैक्टली है क्या। One nation one ration card एक स्कीम है हमारी केंद्रीय सरकार की, जिससे ये जो डिफ़िकल्टीज होती है हमारे माइग्रेंट लेबर्स को या फिर जो लोग बिलो पॉवर्टी लाइन रहते हैं, उनकी समस्या को दूर करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है। इसके तहत जो भी लोग अपने प्रदेश में नहीं रहते हैं और अगर उनके पास उनका एक अपना राशन कार्ड है तो वो कोई भी कोने में हो भारत के, वो उस राशन कार्ड की फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं और अपने नाम से राशन उठा सकते हैं। उन्हें फिजिकली अपने स्टेट या विलेज में रहने की ज़रूरत नहीं है। पहले स्कीम के आने से पहले यही था कि आपको अपने पर्टिकुलर जगह पे होना होगा, आपको अपने पर्टिकुलर गांव में होना होगा, तभी आपको राशन कार्ड से राशन मिल पाएगा। लेकिन one nation one ration card scheme के तहत भारत में आप कहीं से भी अपना राशन कार्ड दिखा के अपने हिस्से का राशन अवेल कर सकते हैं एट दी सब्सिडाइज्ड रेट। तो चलिए इसके एक्सप्लेनेशंस फर्दर जान लेते हैं। One nation one ration card ये जो फैसिलिटी है ये शुरुआत की गई थी इन अगस्त 2019, जब इसमें चार स्टेट्स ने अपनी मंजूरी दी थी। 2020 का डेटा देखें तो अब तक कुल मिलाकर 20 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने इसे मंजूरी दी है और इसके साथ इंटीग्रेट हो गए हैं ताकि एक नेशनल पोर्ट पोर्टेबिलिटी क्लस्टर डेवलप किया जा सके। और ये facility currently N F S A card holders के लिए ही है जो 20 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में स्थित हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं वो यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स कौन-कौन से हैं। पहला है आंध्र प्रदेश, दूसरा है हरियाणा, तीसरा है कर्नाटका, चौथा है महाराष्ट्र, पांचवा है उड़ीसा, छठा है सिक्किम, सातवां है मिजोरम, आठवां है तेलंगाना, नौवां है केरला, दसवां है पंजाब, ग्यारहवां है त्रिपुरा, बारहवां है बिहार, तेरहवां है गोवा, चौदहवां है हिमाचल प्रदेश, पंद्रहवां है दादर एंड नागर हवेली, सोलह है दमन एंड दीव, सत्रहवां है गुजरात, अठारहवां है यूपी, उन्नीसवां है झारखंड और बीसवां है मध्य प्रदेश एंड राजस्थान। तो ये सब स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज ने ऑलरेडी इंटीग्रेट करने का निर्णय ले लिया है और बाकी जो स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज बचे हुए हैं, हमारी केंद्रीय सरकार का ये टारगेट है कि उसे भी इंटीग्रेट कर देंगे बाय द ईयर 2021। अ, वहाँ पे मैंने मिस कर दिया था आपको बताना, मैं आपको बता देती हूँ कि जो राशन कार्ड है one nation one ration card, ये डिजिटल फॉर्म में होगा, मच लाइक हमारा आधार कार्ड।
चलिए बढ़ते हैं आगे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा सवाल, हमारी केंद्रीय सरकार ने जो जोनल मास्टर प्लान है भागीरथी इको सेंसिटिव जोन के लिए उसे अप्रूव कर दिया है। कौन से मंत्री पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E Prakash Javadekar. आगे बढ़ने से पहले हम रिवीजन कर लेते हैं कि कौन-कौन से मंत्री कौन-कौन से मंत्रालय से एसोसिएटेड है। पीयूष गोयल है हमारे minister of railways, commerce and industry. दूसरे हैं गजेंद्र सिंह शेखावत जो हमारे हैं मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति। तीसरे हैं एस जयशंकर जो हमारे हैं minister of external affairs of India. चौथे हैं प्रहलाद जोशी जो है कि हमारे मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स। और प्रकाश जावड़ेकर ऑलरेडी है हमारे minister of environment, forest and climate change. Details जान लेते हैं। हमारे जो एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने ये इंफॉर्मेशन दी है कि जो जोनल मास्टर प्लान है भागीरथी इको सेंसिटिव जोन के लिए उसे हमारी केंद्रीय सरकार ने अप्रूव कर दिया है। अब इसके बाद जो चारधाम प्रोजेक्ट है उसका काम काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ सकता है और वहाँ पे जो इकोलॉजी है उसे भी अब कंजर्व करने का काम शुरू किया जा सकता है। भागीरथी इको सेंसिटिव जोन को लेके नोटिफिकेशन आई थी वर्ष 2012 में। ऑलरेडी कुछ प्रोटेस्ट वगैरह के कारण इस काम को कई वर्षों के लिए स्टॉप कर दिया गया था और अब उन्होंने ये श्योरिटी दी है कि उनकी सरकार सारा कोऑपरेशन करेगी ताकि जल्दी से जल्दी इन प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया जा सके। वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहे थे क्योंकि वहाँ का जो इकोलॉजिकल बैलेंस है वो बिगड़ ना जाए, इसीलिए वहाँ पे लोकल लोग इसके लिए कह रहे थे कि वहाँ पर डेवलपमेंट वगैरह नहीं होना चाहिए, जिसके कारण इस काम को स्टॉप कर दिया गया था। बढ़ते हैं आगे चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा सवाल, स्मृति वन का उद्घाटन किया गया है हरेला महोत्सव के अवसर पर, ये किस राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is D Uttarakhand. Uttarakhand में मनाया जाता है हरेला फेस्टिवल। तो चलिए डिटेल्स इसकी जान लेते हैं फर्दर। 16 जुलाई को उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत ने, उन्होंने इनॉग्रेशन किया है स्मृति वन का। इस दिन हरेला फेस्टिवल मनाया जा रहा था उत्तराखंड में और इसका इनॉग्रेशन हुआ है अष्टल विलेज जो कि देहरादून के डिस्ट्रिक्ट में है। वहाँ के जो बहुत फेमस फोक सिंगर है जिनका नाम है लेट जीत सिंह नेगी, उनकी याद में। ये जो हरेला फेस्टिवल है ये साल में 3 बार मनाया जाता है मॉनसून आने की खुशी में। हरेला मतलब होता है द डे ऑफ ग्रीन।
इसमें जो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने लोगों को अर्ज किया था या फिर रिक्वेस्ट की थी कि वो हरेला फेस्टिवल के तौर पर एक एक सैपलिंग लगवाए उनके जो लोग जिनका देहांत हो गया है उनके फैमिली या फ्रेंड्स उनकी याद में। तो और इस अनाउंसमेंट के बाद लगभग उस दिन में 3,50,000 सैपलिंग्स लगवाए गए थे। तो चलिए अब उत्तराखंड के बारे में कुछ रिवीजन कर लेते हैं। इनके चीफ मिनिस्टर का नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत। उत्तराखंड के दो कैपिटल्स हैं, उनका विंटर कैपिटल है देहरादून और गैरसैंण है उनका समर कैपिटल, और उनके गवर्नर का नाम है बेबी रानी मौर्य। बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ। पांचवा सवाल, इनमें से किस देश के साथ भारत ने एक एमओयू साइन किया है जिसके तहत वो एक स्ट्रैटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व को डेवलप करेंगे? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलते चलिए the answer is D, United States of America. चलिए इसकी डिटेल्स जान लेते हैं फर्दर। हाल ही में भारत और यूएसए ने एक एमओयू साइन किया है जिसके तहत वो एक स्ट्रैटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व को डेवलप करेंगे इन दो देशों के बीच में। और ये जो बातें हैं इन दो देशों के बीच में वो काफ़ी एडवांस स्टेज ऑफ डिस्कशन पे है कि कैसे क्रूड ऑयल को स्टोर किया जा सके अमेरिका में और जिसके तहत इंडिया का जो स्टॉक पाइल है उसे बढ़ाया जा सके। ये जो एमओयू है ये साइन हुआ है जब हाल ही में क्रूड प्राइसेस बहुत ज़्यादा फॉल कर गई थी due to the corona virus, और ये साइन किया था प्रधान ने with the American counterpart energy secretary Dan Brouillette के साथ एक virtual US India strategic energy partnership ministerial में। बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की तरफ। छठा सवाल, इनमें से किस कंपनी ने सीबीएसई के साथ कोलैबोरेट किया है जिसके तहत वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंटीग्रेट कर सकेंगे सीबीएसई के करिकुलम में इन 200 स्कूल्स इन इंडिया? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is A, IBM. IBM और सीबीएसई ने आपस में कोलैबोरेट किया है। तो चलिए इसकी डिटेल्स जानते हैं हम फर्दर। सीबीएसई यानी कि जो central board of secondary education है, जो एक नेशनल लेवल का बोर्ड है और ये सब पब्लिक और प्राइवेट स्कूल्स में एजुकेशन प्रोवाइड करती है या उन्हें मैनेज करती है, उन्होंने हाल ही में अनाउंस किया गया किया है कि वो इंटीग्रेशन करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ अपने हाई स्कूल के करिकुलम में, यानी कि मेनली क्लास 11 और 12 के लिए करंट एकेडमिक ईयर 2020 और 21 के लिए। और इस कोलैबोरेशन के साथ के लिए उन्होंने सॉरी इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इंटीग्रेशन के साथ के लिए उन्होंने कोलैबोरेट किया है आईबीएम के साथ। और ये उनका जो social empowerment through work education and action यानी कि सेवा प्रोग्राम है, उसी का हिस्सा होगा। सेवा प्रोग्राम सीबीएसई स्कूल का हिस्सा है जिसके तहत मेंटल, इमोशनल और सोशल जो हेल्थ है बच्चों की उस पर ध्यान दिया जा सके। और ये लगभग 200 स्कूल्स में इंट्रोड्यूस किया जाएगा 13 स्टेट्स में इन इंडिया में। तो चलिए बात कर लेते हैं कहाँ कहाँ इंट्रोड्यूस किया जाएगा। पहला है नई दिल्ली एनसीआर, दूसरा है कर्नाटका, तीसरा है तमिलनाडु, चौथा है उड़ीसा, पांचवा है केरला, छठा है वेस्ट बंगाल, सातवां है आंध्र प्रदेश, आठवां है तेलंगाना, नौवां है महाराष्ट्र, दसवां है मध्य प्रदेश, ग्यारहवां है उत्तर प्रदेश, बारहवां है राजस्थान और तेरहवां है पंजाब। बढ़ते हैं आगे सातवें क्वेश्चन की तरफ। सातवां सवाल, कुशमैन एंड वेकफील्ड रिपोर्ट के हिसाब से ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स में भारत की रैंकिंग कौन से नंबर पर है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B, third number पर आता है Bharat in terms of global manufacturing risk index. तो चलिए इसकी डिटेल्स हम जानते हैं आगे। कुशमैन और वेकफील्ड ने हाल ही में एक रिपोर्ट जाहिर की थी जिसके तहत उन्होंने 48 कंट्रीज को आंका था और उसमें भारत की रैंकिंग थी तीसरे नंबर पर in terms of the most suitable locations for global manufacturing. इसमें कई सारी क्राइटेरिया थे, तो उन्होंने भारत को आंका है in terms of cost competitiveness और ऑपरेटिंग कंडीशंस। पहला जो दो स्थान है वो लिया है चाइना और यूएसए ने। पिछले बार जब उन्होंने ये रिपोर्ट की थी तब उसमें भारत की रैंकिंग थी चौथे नंबर पर और अब ये बढ़कर हो गई है तीसरे नंबर पर। बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। आठवां सवाल, इनमें से किसे चुना गया है as the private secretary to the president of India? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is A, P Praveen Siddharth को चुना गया है as the private secretary to the president of India. तो चलिए बढ़ते हैं आगे डिटेल्स की तरफ। Senior I R S officer P Praveen Siddharth को चुना गया है as the private secretary to the president of India, जो कि है रामनाथ कोविंद, विक्रम सिंह की जगह पे, जिनका क-, जो टेन्योर है वो खत्म कर दिया गया था at the president secretariat. Siddharth serve कर रहे थे as the OSD in the president secretariat और इनका टर्म उतना ही दिन का होगा जितना हमारे जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उनका टर्म होगा। इसके अलावा जो विक्रम सिंह है जिनकी जगह पर आ रहे हैं पी प्रवीण सिद्धार्थ, उन्हें अपॉइंट कर दिया गया है as the joint secretary in the ministry of shipping K K Agarwal की जगह पे फॉर अ पीरियड जो खत्म होगा 2/11/2022 को।
तो चलिए बढ़ते हैं नौवें क्वेश्चन की तरफ। नौवां सवाल, ओसुका रापोंदा को किस देश के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर के रूप में चुना गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C Gabon. Gabon के फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर के रूप में चुना गया है ओसुका रापोंदा को। चलिए बढ़ते हैं आगे। गैबोन के जो राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है अली बोंगो ओंदिमा, उन्होंने 16 जुलाई को अपॉइंट किया है उनके देश के पहले वुमेन प्रधानमंत्री को, जिनका नाम है रोज क्रिश्चियन ओसुका रापोंदा। ओसुका रापोंदा पहले सर्व कर रही थी as the defence minister of Gabon और अब उन्होंने ये जगह ले ली है फ्रॉम जूलियन खोगे बिकेल, जो थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ गैबोन। तो चलिए अब गैबोन के बारे में कुछ जान लेते हैं। गैबोन का जो कैपिटल है वो है लिब्रेविले और इसकी जो करेंसी वो है सेंट्रल अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की तरफ। दसवां सवाल, इनमें से किसे रीअपॉइंट किया गया है दोबारा as the MD and CEO of the Federal Bank? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C Shyam Srinivasan. RBI ने डिटेल्स जान लेते हैं। आरबीआई ने अप्रूव कर दिया है रीअपॉइंटमेंट को of Shyam Srinivasan as the managing director and the chief executive officer of the Federal Bank और ये इफेक्टिव होगा 23 सितंबर 2020 से तेईस सितंबर सॉरी बाईस सितंबर 2021 तक। और ये नोटिफिकेशन मिली थी बैंक को from the RBI on sixteen of July. बढ़ते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ। ग्यारहवां सवाल, इनमें से किस अभिनेता को 2020 का टिफ ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड दिया जा रहा है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E Kate Winslet. चलिए इसके डिटेल्स हम जानते हैं फर्दर। ऑस्कर विनिंग एक्ट्रेस है केट विंसलेट और उन्हें 2020 का टिफ ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड दिया जाएगा at the Toronto film festival. ये वर्चुअल सेरेमनी के माध्यम से उन्हें ये अवार्ड दिया जाएगा because उनका जो अनुभव है इस फील्ड में या फिर उनकी जो एक्टिंग है वो काफ़ी ब्रिलियंट है और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंदीदा है, इसी के कारण उन्हें ये अवार्ड दिया जा रहा है। टोरंटो फिल्म फेस्टिवल होगा सितंबर मंथ में, 10 से 23 सितंबर के बीच में ये फेस्टिवल किया जाएगा। सॉरी, 10 से 19 फेस्ट, अ, 10 से 19 सितंबर के बीच में ये फेस्टिवल किया जाएगा और जिसमें से भारत में से प्रियंका चोपड़ा और डायरेक्टर अनुराग कश्यप को भी इनवाइट किया गया है।
बढ़ते हैं आगे बारहवें क्वेश्चन की तरफ। बारहवां सवाल, अर्जुना अवार्डी प्लेयर रमेश टीकाराम का हाल ही में कोविड नाइन्टीन से निधन हो गया है, वो किस स्पोर्ट्स के साथ एसोसिएटेड थे? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is A badminton. Badminton के साथ एसोसिएटेड थे रमेश टीकाराम। तो चलिए इनकी डिटेल्स जान लेते हैं। जैसे कि हमने ऑलरेडी बताया कि अर्जुना अवार्डी और एस पैरा बैडमिंटन प्लेयर थे रमेश टीकाराम, उनका हाल ही में कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया है 17 जुलाई को, और इसकी अनाउंसमेंट की है पैरा बैडमिंटन इंडिया के प्रेसिडेंट ने एनसी सुधीर ने। इक्यावन वर्ष की उम्र थी उनकी और उन्हें father of the para badminton भी कहा जाता था। तो चलिए बढ़ते हैं आगे तेरहवें क्वेश्चन की तरफ। तेरहवां सवाल, सी एस शेषाद्री का हाल ही में निधन हो गया है, वे कौन थे? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is B mathematician. तो चलिए इनकी डिटेल्स जान लेते हैं आगे वाले स्लाइड में। सी एस शेषाद्री वो एक जाने माने लीडर थे ऑफ द इंडियन मैथमेटिक्स और उनका निधन हुआ है 17 जुलाई इन चेन्नई में 88 साल की वर्ष में। वो एक लीडर थे और उन्होंने कई in the field of algebraic geometry और उन्होंने कई सारे ब्रेक थ्रूज भी किए थे। बढ़ते हैं आगे चौदहवें क्वेश्चन की तरफ। चौदहवां सवाल, रजत मुखर्जी का हाल ही में निधन हो गया है, वे कौन थे? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is D director. Rajat Mukherjee एक जाने माने डायरेक्टर थे जिनका 19 जुलाई को जयपुर में निधन हो गया है किडनी रिलेटेड इश्यूज के कारण। वो काफ़ी टाइम से ही बीमार थे और उन्हें कई सारी फेमस फिल्में की हैं जैसे कि प्यार तूने क्या किया, लव इन रेपाल और रोड। चलिए बढ़ते हैं हमारे आखिरी क्वेश्चन की तरफ। पंद्रहवां सवाल, नेल्सन मंडेला डे ग्लोबली किस दिन मनाया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए द आंसर इज 18 जुलाई को। 18 जुलाई को मनाया जाता है नेल्सन मंडेला डे। तो चलिए इसकी डिटेल्स हम जानते हैं आगे। साउथ अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति, नोबेल प्राइज विनर और एंटी अपार्थाइड आइकन जो कि है नेल्सन मंडेला, उनके बर्थ एनिवर्सरी यानी कि 18 जुलाई को ग्लोबली मनाया जाता है नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे। उनका पंचानवे साल की उम्र में निधन हो गया था ड्यू टू रेस्पिरेटरी इश्यूज।
उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी फाइटिंग फॉर ह्यूमन राइट्स, और वो ऐसा मानते थे कि सब में, सब लोगों में कुछ ना कुछ पोटेंशियल है कि अगर वो मेहनत करें तो वो एक सोसाइटी में डिफरेंस ला सकते हैं, अपने कम्युनिटीज़ में डिफरेंस ला सकते हैं और पूरी दुनिया को एक बेहतर रहने लायक जगह बना सकते हैं। मंडेला डे इसीलिए भी मनाया जाता है कि सब लोगों को इंस्पायर करने के लिए कि वो अपने एंड से एक्शन लें और कुछ चेंजेस लेके आए। तो चलिए, with this we come to the end of today's class. I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल Ambitious Baba को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Also please visit our website test dot ambitiousbaba dot com, जहाँ पर आपको कई सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, चाहे वो बैंकिंग रिलेटेड हो, एसएससी रिलेटेड हो, रेलवे रिलेटेड हो, जैब हो, कैब हो या फिर पैरा 13.2 हो। इस वेबसाइट पे विजिट करके डायरेक्टली आप उसे परचेज कर पाएंगे हमारे वेबसाइट से और उसके बाद आप उसे एक्सेस कर पाएंगे 24/7, चाहे वेबसाइट पे हो या फिर हमारे ऐप पे हो। Thank you friends, that's all for today and have a great day.